Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम जानेंगे धक्कम धक्का का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। धक्कम धक्का का इंग्लिश मीनिंग होता है पुश। आइए इसे हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। Example, he got hurt in a bang. उदाहरण, धक्कम धक्का में उसे चोट लग गई। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching my video.